तंसनी ओफ इंडिया दिल्ली NCR में स्पोर्ट्स बाइक से स्नैचिंग की घटना को अंजाम देने वाले दो कुख्याद बदमाशों को दिल्ली पुलिस ने गिरफतार किया है गिरफतार बदमाशों में से एक की पत्नी भी शातिर स्नैचर है जो फिलहाल स्नैचिंग के आरोप में जेल में है गिरफतार आरोपियों की पहचान विनोद नगर निवासी 22 वर्षिय संजे उर्फ बाबा और दललुपुरा निवासी 26 वर्षिय आशु डेरा के तौर पर हुई है इनकी गिरफतारी के साथ चोरी और स्नैचिंग के 19 मामले सुलज गए है दोनों गिरफतार बदमाशों की लंबी क्राइम हिस्ट्री है आशु डेरा के खिलाफ 24 चोरी और स्नैचिंग के मामले पूर्वी दिल्ली, शाहदरा और गाजियाबाद के थाने में दर्ज है इसके साथ ही संजे उर्फ बाबा के खिलाफ 12 आप राधिक मामले दर्ज है पूर्वी जिला दिल्ली में स्पोर्ट्स बाइक से चेन और मोबाइल फोन चीनने वाले दो कुख्याद बदमाशों ने आन तक मचा रखा था इलाके में बढ़ती स्नेचिंग की वारदातों को चुनोती के रूप में लेते हुए बदमाशों को जल्द से जल्द दबोचने के लिए पूर्वी जिला DCP प्रियंका कशप ने ओपरेशन सुदर्शन के तहट मिस शिप्रागिरी ACP प्रीत विहार की सूपरविजन और इंस्पेक्टर हीरा लाल SHO प्रीत विहार थाना के नित्रित्व में ASI विनोध कुमार, हेड कांस्टेबल ओम सिंग, कांस्टेबल योगेश धर्मेंदर मीना और विनोध की एक टीम बनाए इलाके में स्नैचिंग के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए इंस्पेक्टर हीरा लाल SHO प्रीत विहार थाना ने सतर्कता बढ़ा दी जाज टीम को सीक्रेट इनफॉमिशन मिली की लास्ट 4 डिजित 3,292 की एक स्पोर्ट्स बाइक से बदमाश स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं Information मिलते ही इलाके में नाकाबंदी करके 4 digits 3,292 की sports bike पर नजर रखी जाने लगी Team ने इलाके में मुखबिरों का जाल बिचा दिया Team को मुखबिरों से 4 digits 3,292 की sports bike खान अफरीत विहार इलाके में घूमने की सूचना मिली Team ने तुरंत इलाके में नाकाबंदी लगा दी मंडावली अंडपास के पास 4 digits 3,292 की sports bike पर 2 suspect आते दिखाई दिये पुलिस टीम ने रुखने का इशारा किया लेकिन पुलिस टीम को देखते ही bike सवार यूटन लेकर भागने की कोशिश करने लगा लगभग 200 मीटर पीछा करने के बाद दिल्ली पुलिस टीम ने bike सवार दोनों बदमाशों को दबोच लिया गिरफतार आरोपियों की पहचान E-Block, पूर्वी विनोद नगर निवासी 22 वर्षिय संजे और्फ बाबा पुत्र देव नारायन और नियर पीपल चौक दललुपुरा निवासी 26 वर्षिय आशु डेड़ा पुत्र सुखबीर सिंग के तोर पर हुई है इनकी निशानदेही पर वारदात में इस्तेमाल एफजिड मोटरसाइकल सहित तीन बाइक बरामद हुई है पूछताच में सामने आया कि आशु डेड़ा की पतनी शिवानी भी कई स्नैचिंग की वारदात में शामिल है कल्यान पूरी थाना इलाके में हुई स्नैचिंग के मामले में पुलिस ने उसे गिरफतार कर जेल भेज दिया है आशु के खिलाफ 24 चोरी और स्नैचिंग के मामले पूर्वी दिल्ली, शाहद्रा और गाजियाबाद के थाने में दर्ज है इसके साथ ही संजे के खिलाफ 12 आप राधिक मामले दर्ज है इबलॉक, पूर्वी विनोद नगर निवासी 22 वर्षिय संजे उर्फ बाबा पुत्र देव नारायम ने 7 वी कक्षा तक पढ़ाई की है गांजा और स्मैक की लट की वजह से बुरी संगत में पढ़ गया इसने भी जल्दी और आसानी से पैसा कमाने की चाह में अपने सहयोगी के साथ मोटर साइकल चोरी और स्नैचिंग करना शुरू कर दिया इसकी भी लंबी क्राइम हिस्ट्री है यह पहले पूर्वी दिल्ली में चोरी, स्नैचिंग और आटो चोरी के 24 मामलों में शामिल पाया गया है संसनी ओफ इंडिया नेटवक ताकि हर क्राइम से आप रहे जागरू